नमस्कार दोस्तों, BIG LEARNING के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो कल हमने देखा कि संविधान सभा के बारे में हमने चर्चा कर लिया, संविधान सभा का निर्माण कैसे हुआ, संविधान सभा किस मिशन के तहत उसका निर्माण किया गया था। यानी आप देखेंगे कि 1940 में अगस्त प्रस्ताव आया, 1942 में क्रिप्स प्रस्ताव आया और 1946 में कैबिनेट मिशन आया। इन सब की चर्चा हमने कल अच्छे से कर लिया था और समझते हुए किया था, ठीक है। फिर हम देखेंगे प्रारूप समिति बनी, फिर उद्देश्य प्रस्ताव आया, लोगों का क्या क्या स्टेटमेंट रहा जब हमारे संविधान सभा का निर्माण हो रहा था, जिसमें हमने चर्चिल चर्चिल के बारे में चर्चा किया हुआ था और अन्य लोग के बारे में भी हमने चर्चा किया था कि जो लोग संविधान सभा के बारे में अपने अपने स्टेटमेंट दिए हुए थे, ठीक है। उसके बाद हमने क्रम से आगे बढ़ते हुए यह देखा कि जो संविधान सभा में जो सदस्य हमारे चुने गए थे, यानी लिए गए थे तीन सौ नवासी सदस्य जो संविधान सभा में लिए गए थे, उनका क्या निर्वाचन हुआ था या मनोनयन हुआ था, तो उस सब की चर्चा हमने की हुई थी, ठीक है। फिर उसमें कितने संविधान सभा की जब पहली बैठक होती है तो उस पहली बैठक में कितनी लोगों ने भाग लिया, कितनी महिला सदस्यों ने भाग लिया, उसमें महिला सदस्य कौन थी, इन सब की चर्चा हमने कल विस्तार पूर्वक किया था। जिन लोगों ने यह पहली क्लास हमारी नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाइएगा और वहां पर आपको पहली क्लास का लिंक मिल जाएगा। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है कि पहली क्लास को आप देखिए, क्योंकि पहली क्लास बहुत विस्तार पूर्वक आपको पढ़ाया गया है। क्योंकि इसका रीजन था विस्तार पूर्वक पढ़ाने का कि जब आपका बेस ही नहीं मजबूत होगा तो फिर आप आगे के कॉन्सेप्ट को नहीं पकड़ सकते हैं, ठीक है। तो जिस चीज की नींव मजबूत होती है फिर हम उस पर कोई भी चीज का निर्माण करना चाहें तो वह जो भी हम यदि मकान ही बनाना चाहें तो हम मकान और ही मजबूत बनती है। तो इसलिए samvidhan sabha की पहली क्लास बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसको आप जरूर और जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए आज की हमारी क्लास है भारतीय संविधान की प्रस्तावना यानी PREAMBLE के बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो आप देखेंगे कि PREAMBLE में हम आज किसकी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा केशवानंद भारतीवाद या बेरुबारीवाद, तो इन सब की चर्चा यानी जो भी हमने केसेस देखना है, जो भी केसेस हैं हमारे संविधान में, उन सारे केस की चर्चा हम अलग से करेंगे, क्योंकि अभी हम यहाँ पर करेंगे तो आप क्या होगा, भूलते जाएंगे। तो जितने केसेस हैं, जितने संवैधानिक संशोधन किए गए, उन सब की चर्चा हम अलग से एक वीडियो में कर लिया जाएगा, ठीक है, जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो हम प्रस्तावना में आगे बढ़ने से पहले देखते हैं कि प्रस्तावना है क्या। तो आप देखेंगे कि प्रस्तावना एक ऐसा दस्तावेज है जिसको देखने से तीन बातें स्पष्ट होती हैं, और वो तीन बातें क्या हैं कि प्रस्तावना का उद्देश्य क्या है, यानी जो प्रस्तावना बनाया गया था उस प्रस्तावना का उद्देश्य क्या है, फिर कि प्रस्तावना का विस्तार कहाँ तक किया गया है, और अगला है कि प्रस्तावना के लागू होने की तिथि क्या है, यानी 26 जब हमारे संविधान का क्या हुआ कि आप देखेंगे कि क्या करें, प्रस्तावना के लागू होने की तिथि क्या है, यानी हमारा जो संविधान लागू हुआ था कब लागू हुआ था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या किया गया था, संविधान सभा को लागू कर दिया गया था, यानी उस दिन 16 अनुच्छेद को क्या किया गया था, लागू कर दिया गया था। तो ये सारी चीजें हमें कहाँ स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं कि प्रस्तावना में ये सारी बातें स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं। अब है कि प्रस्तावना में यानी जो इंपॉर्टेंट शब्द हैं, आप देखेंगे कि आप प्रस्तावना पढ़िएगा, उस प्रस्तावना में कुछ इंपॉर्टेंट जो महत्वपूर्ण शब्द दिए गए हैं उन शब्दों के हम बारे में जानेंगे। तो देखेंगे कि लिखा है कि हम भारत के लोग, यानी भारत के लोग का मतलब जो भारत की जनता है उसकी बात करता है। भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को क्या करेंगे, न्याय, न्याय की बात करता है, और किस प्रकार का न्याय दिया जाएगा उसकी भी हम चर्चा करेंगे। यानी न्याय की बात करता है, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता की बात करता है। प्रतिष्ठा और अवसर की क्या कर रहा है, समता प्राप्त करने के बात के लिए बात करता है, और उनमें व्यक्तियों की जो गरिमा है, राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली जो बंधुत्व को बढ़ाने की बात करता है उसकी चर्चा है। और दृढ़ संकल्प होकर अपने इस संविधान सभा में आज की तारीख यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या करते हैं, हम इसको स्वीकृत करते हैं या अधिनियमित या आत्मर्पित करते हैं। ठीक है, ये सारी बातें यहाँ पर हमारे प्रस्तावना में कही गई हैं। तो प्रस्तावना में हमने जैसे अभी चर्चा किया कि किस प्रकार के अधिकार की बात हमारे प्रस्तावना में किया गया है। ठीक है, तो आप देखेंगे हमारे जो संविधान सभा यानी जो संविधान है, संविधान का जो PREAMBLE है, उस PREAMBLE में तीन प्रकार के अधिकार की बात करता है। और वो तीन प्रकार के अधिकार क्या कौन कौन से हैं, हमने बात किया। न्याय की बात करता है यानी जस्टिस की बात करता है, स्वतंत्रता यानी फ्रीडम की बात करता है, और इक्वलिटी यानी समानता की बात करता है। यानी तीन प्रकार के हमारे राइट्स हमारे प्रस्तावना में दिए गए हैं, और ये तीन प्रकार के जो राइट्स हैं हमारे संविधान में प्रस्तावनाओं के अलावा और कहां-कहां स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, इन सब की भी चर्चा हम करने वाले हैं। ठीक है, तो आप देखें प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय की बात करता है, तो आप देखें कि प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की बात करता है, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनैतिक न्याय, यानी ये तीन प्रकार के न्याय की बात हमारे कहाँ पे कर रहा है, प्रस्तावना में कर रहा है। और हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं, यानी जो हमारे मूल अधिकार हैं, उन मूल अधिकारों में मूल अधिकारों में न्याय की बात कहाँ है, स्वतंत्रता की बात कहाँ पे है और इक्वलिटी यानी समानता की बात करते हैं। यानी जो हम यहाँ पर तीन प्रकार के न्याय की बात कर रहे हैं, यानी सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, ये हमारे संविधान में और कहाँ स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। ये आप देखें हमारा जो संविधान का डीपीएसपी यानी संविधान का राज्य के नीति निदेशक जो सिद्धांत है, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के अनुच्छेद 38, कौन सा आर्टिकल है हमारे संविधान का, हमारे संविधान का अनुच्छेद 38 में, 38 में आप देखेंगे कि न्याय की बात करता है और तीनों न्याय की बात यानी सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय की जो बात है वो हमारे कहां पर दिख रहा है, हमारे संविधान के डीपीएसपी में दिखाई दे रहा है। तो यहां से आपके प्रश्न बन सकते हैं कि जो हमारे प्रस्तावना में जो न्याय की बात कही गई है यानी जस्टिस की जो बात कही गई है वो और कहां स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, तो आप देखेंगे कि हमारे डीपीएसपी में अनुच्छेद 38 में दिखाई देता है। और यह क्वेश्चन आपको गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब हमने देखा कि न्याय की बात करता है, न्याय के बाद यानी ये जो पूरी क्लासेस है ना, ये UP triple S C PET exam और आपके जितने भी वनडे एग्जाम है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। तो आप हमारी क्लास को जितना से ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को यानी BIG LEARNING के BIG LEARNING का जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको क्या होगा कि जो भी हमारी वीडियो है लगातार आपको वो मिलती रहेंगी, ठीक है। चलिए अब हमने देख लिया न्याय की बात, अब हम चर्चा करने वाले हैं स्वतंत्रता। किसकी चर्चा करने वाले? स्वतंत्रता। तो हमारा जो PREAMBLE है यानी PREAMBLE में जो राइट्स हैं वो कितने राइट्स हैं, तीन है। पहला हमने देखा न्याय, दूसरा हमने देखा स्वतंत्रता, तीसरा है समानता। तो कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात यहाँ पर है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात यहाँ पर करता है। और कौन कौन सी स्वतंत्रता है? विचार करने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति करने की, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता और उपासना की स्वतंत्रता। क्या आपको विचार करने यानी आप देखें कि अभी <coughs> आज का घटना है कि सुप्रीम कोर्ट ने प्रेस की जो बातें हैं उसके बारे में कुछ चर्चा की गई है और जो आपके एग्जाम के लिए तो नहीं इंपॉर्टेंट है, मेंस के अकॉर्डिंग देखा जाए तो वहाँ पे यूपीएससी मेंस के अकॉर्डिंग या पीसीएस जो भी मेंस एग्जाम कराती है उसके लिए कि आप देखें कि जो प्रेस की स्वतंत्रता की बात करता है तो वहाँ पर आप देखेंगे कि मीडिया क्या करती है, यानी मीडिया की क्या भूमिका होती है कि मीडिया कोई भी मुद्दा है उसको इतने हाईलाइट तरीके से दिखा देती है कि जिसका प्रभाव किस पे, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पे उसका प्रभाव दिखाई देता है। जैसे कि उसमें कुछ ऐसे अनर्गल चीजें भी कभी-कभी होती है मीडिया के थ्रू दिखाया दिखा दिया जाता है। यानी जो सोशल मीडिया, सोशल मीडिया का मतलब यहाँ पर कहने का ये है कि जो आप न्यूज़ चैनल देखते हैं, न्यूज़ चैनल के माध्यम से जो बातें, मतलब सुप्रीम कोर्ट का ये है कि वो ऐसे तरीके से दिखाती है कि जहाँ पर उनको क्या होता है, निर्णय देने में कठिनाई होती है। वो आदमी गलत होते भी, यानी मान लीजिए आप हैं, आपकी क्या है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है आपको, और आपके बारे में कोई आ, केस हो गया, अब उसमें क्या हुआ, मीडिया ने उसको मीडिया ने उसको ऐसे तरीके से दिखा दिया कि आप निर्दोष होते हुए भी क्या करते हैं, निर्देश मतलब निर्दोष होते हुए भी आपको एक दोषी माना जाता है। तो इस पे सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट था। तो ठीक है, यानी विचार की स्वतंत्रता यहाँ पर आप देख रहे हैं, फिर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास को आप का विश्वास है, धर्म यानी किसी भी धर्म को मान सकते हैं, और उपासना के उपासना की स्वतंत्रता। अब है कि हमने अधिकार में देखा फंडामेंटल मतलब अधिकार, PREAMBLE में हमने अधिकार पांच प्रकार के अधिकार, और ये अधिकार हमें और कहाँ दिखाई देते हैं, तो ये अधिकार यानी हमने देखा भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यहाँ पर विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है। जब हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 की बात करते हैं तो क्या वहां पर भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है कि नहीं? अनुच्छेद 19 की आप बात करें, अनुच्छेद 19 में भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, तो और हमारे PREAMBLE में भी वो चीजें दिखाई दे रही हैं। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं इक्वलिटी यानी समानता की बात करते हैं, तो हमारे PREAMBLE में यानी हमारी जो PREAMBLE है यानी जो प्रस्तावना है, प्रस्तावना में कितने प्रकार की समानता की बात करता है, अवसर की और प्रतिष्ठा, यानी दो प्रकार की समानता की बात करता है। ठीक है, और ये अवसर और प्रतिष्ठा की समानता और कहाँ स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, तो अवसर और प्रतिष्ठा की समानता यानी हमारा मूल अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स अनुच्छेद अनुच्छेद आप देखेंगे अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 16 में क्या है, अनुच्छेद 16 में भी अवसर और प्रतिष्ठा की बात की गई है, वहां पर भी इस प्रकार की समानता की बात की गई है। ठीक है, अब हम जो स्वतंत्रता शब्द है, जो समानता शब्द है और जो बंधुत्व शब्द है, वो शब्द जो लिए गए हैं वो कहाँ से लिए गए हैं? तो फ्रांस के संविधान से लिए गए हैं। ठीक है, चलिए अब हम आगे चर्चा करते हैं। हमने ये देखा यहाँ, अब प्रस्तावना से और क्या-क्या बातें स्पष्ट होती हैं, यानी पहले दूसरी क्लास देखा जाए तो सारी क्लास आपके इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन जो आपके जो कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाया जा रहा है, भारत का जो संविधान के बारे में पढ़ाया जा रहा है, उसकी ये मुख्य आधार आपका ये दो तीन क्लास होने वाली हैं। तो इस क्लास को आप स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इस क्लास को आपको देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो प्रस्तावना से और क्या स्पष्ट होता है, तो आप देखेंगे कि संविधान का स्रोत क्या है, संविधान का स्वरूप क्या है, शासन करने का उद्देश्य क्या है और सरकार का स्वरूप कैसा होना चाहिए और संविधान के लागू होने की तिथि स्पष्ट होती है। तो ये सारी हमने प्रस्तावना में देख लिया है। ठीक है, अब देखें कि प्रस्तावना में कुछ शब्द दिए गए हैं और, और हमने अभी तक अधिकार की देखा, और जो इसमें जो और शब्द दिए गए हैं उनका मतलब क्या है। अंगीकृत यानी एडॉप्ट। एडॉप्ट का मतलब यह है कि हम इस संविधान को क्या करते हैं, स्वीकार करते हैं। यानी जब हमारा संविधान कब बना, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ, कुछ संविधान लागू हो गए। तो जब ये लागू हो गए तो उसी संविधान की बात कर रहे हैं, यानी हम इस संविधान को क्या कर रहे हैं, स्वीकार करते हैं। उसमें एक और शब्द आप देखेंगे, अधिनियमित, इनैक्ट। यानी अधिनियमित का मतलब क्या है, अधिनियमित का मतलब है कि आज से ही, आज से ही यानी इस 26 नवंबर को ही हम क्या कर रहे हैं, इस संविधान को लागू करते हैं। और आत्मार्पित का मतलब है कि हम स्वयं को यानी अपने आप को हम इस संविधान के अनुरूप क्या करते हैं, समर्पित करते हैं। ठीक है, अब चलिए अब हम देखते हैं कि प्रस्तावना में अभी तक कितने बार संशोधन किए गए हैं। यानी हमारा जो प्रस्तावना यानी जो PREAMBLE है, उस PREAMBLE में अभी तक कितने बार संशोधन किए गए हैं, तो उस अभी तक उसमें तीन बार संशोधन की, सॉरी PREAMBLE में अभी तक एक बार संशोधन किया गया है उन्नीस सौ छिहत्तर में, यानी बयालीसवां संविधान संशोधन होता है। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा हमारी प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए और वो तीन शब्द हैं पंथ निरपेक्ष, समाजवाद और अखंडता। वो तीन शब्द क्या हैं? वो तीन शब्द हैं पंथ निरपेक्ष, समाजवाद और अखंडता। <coughs> अब देखिए पंथ निरपेक्ष का मतलब क्या है। पंथ निरपेक्ष का मतलब है कि भारत में जो राज्य हैं, कोई भी राज्य, ठीक है, तो किसी भी राज्य का अपना क्या होगा, कोई भी धर्म नहीं होगा। यानी किसी पंथ निरपेक्ष का मतलब किसी भी राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, ठीक है। दूसरा है समाजवाद। समाजवाद का मतलब भारत में क्या है, विभिन्न प्रकार के लोग रहते हैं और विभिन्न क्षेत्रों में रहते हैं, उनके रंग रूप वेश भाषा अलग है, लेकिन वो हमारे संविधान के क्या है, हिस्सा हैं। और अखंडता, अखंडता का मतलब है कि वो किसी भी जात के हों, किसी भी धर्म के हों, किसी भी स्थान पर रहते हों, ठीक है, वो किस समुदाय से है, वो किस धर्म को माना है, इससे कोई नहीं। भारत क्या है, भारत में जो चीजें हैं वो क्या है, अखंडता, यानी इसे तोड़ा नहीं जा सकता है, ठीक है। चलिए अब हम आगे देखते हैं कि अभी तक हमने प्रस्तावना के बारे में समझा। ये जो भी क्लासेस हैं आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए ही किया जा रहा है, क्योंकि जो पीपीटी आप कुछ देख रहे हैं वो पीपीटी आपके लिए इम्पोर्टेंट उतनी नहीं है, क्योंकि हाई लेवल के हैं तो एग्जाम के लिए, यानी स्टेट पीसीएस है या यूपीएससी है तो उन सब के लिए, लेकिन आपको बस उतना ही जानना है कि जितना आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं भारतीय संविधान के भाग एक की। भाग एक में अनुच्छेद एक से अनुच्छेद चार तक की बात कही गई। अनुच्छेद एक से चार, यानी अनुच्छेद एक क्या कहता है? अनुच्छेद एक कहता है कि भारत क्या है, भारत राज्यों का संघ है। यानी राज्यों का संघ का मतलब क्या है कि आप देखेंगे कि राज्यों का संघ, यानी संघ का मतलब क्या होता है, यानी संघ का मतलब आप देखें इंग्लिश में इसका दो मीनिंग होता है, एक होता है यूनियन और एक होता है फेडरेशन। एक होता है यूनियन, एक होता है फेडरेशन। लेकिन जो भारत का संविधान है उस भारत के संविधान में यूनियन शब्द का प्रयोग किया गया है और फेडरेशन आप देखें तो ये अमेरिका जैसे संविधान में फेडरेशन शब्द का। अब दोनों का मतलब संघ है, लेकिन इसका अंतर क्या है, यानी जो इन दोनों में अंतर क्या है, ठीक है, यानी यूनियन और फेडरेशन। यूनियन का मतलब होता है भी संघ है और फेडरेशन का भी मतलब संघ है, लेकिन इसमें अंतर यह है कि मान लीजिए यह कोई देश है, ठीक है, मान लीजिए सपोज यह कोई देश है और इसमें कई सारे हिस्से हैं। तो यह जब चाहें अपने मर्जी से अप इस मतलब जो देश है उससे अलग हो सकते हैं। मान लीजिए यह ए, यह हिस्सा ए है, यह हिस्सा बी है, यह सी, डी, ई, एफ, जी और एच। अब मान लीजिए यदि एच कहता है, यानी यदि इसमें जो एच है वो कह रहा है, ऐसे यहीं पे आप समझिए कि जो एच कह रहा है कि हम अब आपका हिस्सा नहीं है, तो यह एच क्या हुआ, यहाँ से अपने आप को अलग कर लिया। तो जब यह जो एच है अपने आप को उस भाग से अलग कर लिया तो यह फेडरेशन का हिस्सा है। लेकिन यूनियन का मतलब है कि एच अपने आप को यदि अलग करना चाहे तो अभी अलग नहीं कर सकता है। इसका मतलब यह है कि यह क्या है, यूनियन है। तो भारत इसी का यानी यूनियन का हिस्सा है, ना कि फेडरेशन का हिस्सा है। ठीक है, तो हमें सब उम्मीद है कि आप लोग को संघ यानी यूनियन और फेडरेशन के बारे में समझ में आया होगा। चलिए, और इसमें क्या-क्या कहा गया, यानी भारत के राज्य क्षेत्र, भारत के राज्य क्षेत्र यानी जो भारत का राज्य क्षेत्र है उस भारत के राज्य क्षेत्र में क्या-क्या शामिल होंगे। तो यानी उस भारत के राज्य क्षेत्र में आप देखेंगे राज्य शामिल होगा, राज्य का यानी जो भारत में 28 राज्य हैं वो शामिल होंगे, संघ शासित क्षेत्र यानी 8 केंद्र शासित प्रदेश और अर्जित क्षेत्र शामिल होंगे। अर्जित क्षेत्र का मतलब समझिए कि ठीक है, यह भारत है। अब भारत के जो पड़ोसी देश हैं, ठीक है, भारत के जो पड़ोसी देश हैं यानी मान लीजिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है, नेपाल है, यहाँ पे आप देखेंगे तो, तो यदि हमने चाहे पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से, नेपाल से, भूटान से, यानी जो भी भारत के पड़ोसी देश हैं, उन पड़ोसी देश के कुछ क्षेत्रों को क्या करते हैं, अपने देश की सीमा में मिला लेते हैं। ठीक है, तो वो, वह भाग क्या होगा, वो हमारे देश का हिस्सा हो जाएगा। अर्जित क्षेत्र का मतलब यही है। ठीक है, चलिए हम इसको एक और भी साधारण एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। सॉरी, कि जो भी लोग पढ़ाई कर रहे हैं तो उनका बैकग्राउंड लगभग कह सकते हैं कृषि, कृषक परिवार से हैं, यानी उनके पिता या उनके जो भी गार्जियन हैं वो क्या हैं, खेती करते हैं। तो मान लीजिए यह क्या है? यह एक आपका खेत है और आपके खेत का नाम क्या है? ए है, ठीक है। क्या है? ए है। और आपके एक पड़ोसी हैं। तो आप देखेंगे कि जो गांव के लोग हैं, जो खेती जहां पे की जाती है, तो दो खेतों के बीच में क्या होती है? एक मेड़ का काम होता है, यानी आपके खेत का पानी उनके खेत में ना जाए और उनके खेत का पानी आपके खेत में ना हो, ठीक है। और ये आपका पड़ोसी है और उसका भी क्या है, ये भी यहाँ पर खेती का काम करता है, यानी बी वाला, ठीक है। ध्यान से समझिएगा इसको, जितना आसान तरीके से आपको समझा सकते हैं समझाने की कोशिश किया जा रहा है। यहाँ पर बीच में हमने क्या किया, यानी ये दो खेत हैं, यानी ए मान लीजिए यदि आपका नाम राम है तो ये राम का खेत है और और ये श्याम, यानी ये श्याम का खेत है। इन दोनों क्षेत्रों में क्या किया जाता है, यानी जो क्षेत्र मतलब खेत में खेती का यानी कृषि का कार्य इसमें किया जा रहा है। किसका काम किया जा रहा है? कृषि का काम इसमें किया जा रहा है, ठीक है। अब राम इसमें क्या है? दबंग है, यानी मजबूत है, और श्याम थोड़ा क्या है? कमजोर है। राम ने क्या किया, ये जो बीच में यानी राम और श्याम के खेत के बीच में जहां पे कृषि का कार्य हो रहा है, जो यहाँ पे मेड़ बंदी की गई है, इस मेड़ बंदी को उसने क्या किया, तोड़ दिया। तोड़ने का मतलब यहां से क्या किया उसने, इस हिस्से को, इतने हिस्से को क्या किया, अपने खेत में अर्जित कर लिया, और जो बीच में जो मेड़बंदी की गई थी इस मेड़ को यहाँ पे थोड़ा खिसका दिया, सरका दिया, ठीक है। तो इसने क्या किया कि बी वाले क्षेत्र को अपने में क्या किया, शामिल कर लिया, यानी अर्जित कर लिया। या ये भी कह सकते हैं कि बी को कुछ पैसे की जरूरत थी बिटिया के ब्याह के लिए और उसके पास पैसे नहीं थे, तो उसने क्या किया, राम को अपने क्षेत्र को यानी अपने खेत को क्या किया, एक्स रुपए में बेच दिया। तो राम ने क्या किया, बी के उतने हिस्से के यानी खेत के उसने उतने हिस्से को क्या किया, अपने खेत में शामिल कर लिया। इसी का मतलब है अर्जित करना, यानी क्षेत्र को क्या करना, अपने में अर्जित कर लेना, ठीक है। I hope कि आपको यह अर्जित क्षेत्र समझ में आया होगा। चलिए अब हम आगे देखते हैं कि हमने अनुच्छेद एक की बात कर ली, अब हम बात करते हैं अनुच्छेद दो की। अनुच्छेद दो क्या कहता है? अनुच्छेद दो कहता है कि बाहरी प्रदेशों को कैसे भारत के राज्य क्षेत्र में शामिल करना है उसका उल्लेख है। यानी जो पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश है, भूटान है, नेपाल है, म्यांमार है या जो भी है, उनके क्षेत्रों को अपने देश में कैसे मिलाना है उसका उल्लेख इसी में यानी अनुच्छेद दो में दिया गया है। ठीक है, फिर जैसे हमने अनुच्छेद एक में पढ़ा कि किसी क्षेत्र को कैसे अर्जित करना है, लेकिन यदि हम बाहरी प्रदेशों को अर्जित करना है तो उसके लिए क्या कानून होंगे, तो अनुच्छेद दो के तहत बताया गया है। फिर अनुच्छेद तीन क्या कह रहा है, अनुच्छेद तीन कह रहा है किसी भी राज्य का गठन तथा वर्तमान राज्य क्षेत्र सीमा या उसके नाम, यानी यदि हम किसी राज्य का गठन कर रहे हैं, ठीक है, तो उस राज्य यानी जो वर्तमान राज्य जैसे तेलंगाना अभी बना दो जून 2014 को, ठीक है, लद्दाख आपका अलग हुआ उसके बारे में, ठीक है, तो उसका जो जो एरिया होगा, जो क्षेत्रफल होगा उसका, उसमें जो भी उसका क्या नाम रखा जाएगा, उसकी क्या सीमा होगी, उसमें कितने जिले शामिल होंगे, तो उन सब के यानी देश के अंदर जो हमारे क्षेत्र हैं, यानी कोई भी स्टेट है या संघ शासित प्रदेश है, तो उसके अंदर कि, किसी भी प्रकार का उसमें के नाम में परिवर्तन करना हो, उसके क्षेत्र में परिवर्तन करना हो, तो वो सारे के सारे जो कानून होंगे वो अनुच्छेद तीन के तहत बनाए जाएंगे। ठीक है, यानी मान लीजिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल देखिए कि देश के अंदर की बात कर रहा है, यानी यह क्या है, एक मिनट, मान लीजिए यह कोई राज्य क्षेत्र है, एक देश है, ठीक है, अब इसको विभिन्न भागों में बांट दिया गया है, विभिन्न भागों में क्या किया है, बांट दिया गया है, तो विभिन्न भागों में बांट दिया गया है। अब हम देख रहे हैं कि मान लीजिए यह वाला क्षेत्र मान लीजिए थोड़ा बड़ा है, क्या है, इसको हमने बड़ा कर लिया, ठीक है, अब यह वाला मान लीजिए बड़ा है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, इसकी जो कानून व्यवस्था है, यहाँ पर कानून व्यवस्था और प्रशासन करने में, क्योंकि इसकी सीमाएं बड़ी हैं तो प्रशासन करने में थोड़ी असुविधा हो रही है। और तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पे प्रशासनिक जो कार्य है अच्छे तरीके से और सुचारू रूप से चल सके, तो उस पर क्या होगा कि सरकार क्या करेगी, कानून यानी अनुच्छेद तीन के अंदर इसको क्या करेगी, दो भागों में बांट देगी। क्या करेगी, दो भागों में बांट देगी और इसका नाम क्या करेगी, ए रख देगी और इसका नाम बी रख दिया। ठीक है, तो ये जो भी परिवर्तन हो रहा है यानी देश की सीमा के भीतर देश की सीमा के भीतर जो भी परिवर्तन हो रहा है वो किसके अंतर्गत हो रहा है? अनुच्छेद तीन के अंतर्गत हो रहा है। और यही बात यदि देश की सीमा के बाहर परिवर्तन करना है, मान लीजिए यहां से किसी क्षेत्र को इसमें शामिल करना है, या यहां से किसी क्षेत्र को इसमें शामिल करना है, या यहां से किसी क्षेत्र को इसमें शामिल करना है, यानी कहीं से भी देश के बाहर के किसी क्षेत्र को शामिल करना है तो अनुच्छेद दो के तहत क्या होगा? शामिल होगा। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखें कि अनुच्छेद चार क्या है। अनुच्छेद चार कहता है कि अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन के तहत जो भी परिवर्तन किए जाएंगे वह अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत नहीं आएंगे। यानी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या है और जो भी परिवर्तन किया जा रहा है अनुच्छेद दो और तीन के तहत वो क्या होगा, इसके अंतर्गत नहीं शामिल होंगे। इसका कहने का मतलब क्या है? ठीक है, तो अनुच्छेद आप देखेंगे, हम इसकी चर्चा जब संवैधानिक संशोधन पढ़ाया जाएगा तो वहां पे विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे, लेकिन यहाँ पर बस इतना जान लेते हैं कि जो हमारे संविधान में संशोधन होता है वो संशोधन तीन प्रकार से किया जाता है। यानी संविधान में यदि किसी प्रकार का संशोधन करना हो, संविधान में किसी प्रकार का संशोधन करना हो तो तीन प्रकार से संशोधन होता है। पहला कि सामान्य बहुमत से, सामान्य बहुमत, दूसरा विशेष बहुमत, विशेष बहुमत, तीसरा है विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों का अनुमोदन, आधे राज्यों का अनुमोदन। यानी हमारे जो संविधान में जो संशोधन किया जाता है वो इसी के तहत किया जाता है। तो यहाँ पर अनुच्छेद चार यही कह रहा है कि अनुच्छेद यानी जो अनुच्छेद दो और तीन के तहत क्या होगा, जो भी परिवर्तन किए जाएंगे और अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ के तहत नहीं आएंगे। तो यानी अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ यानी क्या कह रहा है, अनुच्छेद तीन सौ <coughs> यानी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ यानी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किस प्रकार से संशोधन होता है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दो प्रकार से संशोधन किया जाता है और वो क्या होता है, विशेष बहुमत और विशेष बहुमत प्लस एक बटे दो राज्यों का अनुमोदन के द्वारा क्या होगा, इसमें संशोधन किया जाएगा। यानी अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन में जो भी संशोधन संशोधन होगा वो किस प्रकार होगा, सामान्य बहुमत के आधार पर उसमें संशोधन होगा। तो आप कहेंगे कि आपके मन में यहाँ प्रश्न होगा कि, कि यदि हम किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करना चाहते हैं, उसके क्षेत्र सीमा में किसी भी प्रकार का परिवर्तन करना चाहते हैं, तो क्या हमें उस राज्य के विधानमंडल से यह अनुमति लेना जरूरी होगा कि उसके हम नाम, उसके राज्य के क्षेत्र सीमा या उसके नाम में हम परिवर्तन करना चाहते हैं, तो क्या यहाँ पर संसद को अनुमोदन लेने की जरूरत है? तो यहाँ पर राज्य के विधानमंडल से सिर्फ राष्ट्रपति क्या करेंगे, राय मांगेंगे। यदि राज, उस राज्य का राज्य विधानमंडल अपना राय देता है या नहीं देता है, राष्ट्रपति उसके राज्य, उसके राय को मानने के लिए बाध्य नहीं होता है। वह यदि मना भी करना चाहे कि नहीं हमारे राज्य के नाम में या सीमा में कोई भी परिवर्तन नहीं चाहिए, आप नहीं करें, तो राष्ट्रपति का यदि मन है या राष्ट्रपति चाहता है कि वहां पे प्रशासनिक ढांचा में सुधार हो, वहां की जो भी कानून व्यवस्था सुचारू रूप से चलाई जाए, लोगों को जो सुविधाएं हैं अच्छी तरह से मिल सके, तो क्या करेगी राष्ट्रपति वहां पर कानून बनाकर राज्य की जो भी विधानमंडल की बातों को न मानते हुए अपनी वहां पर क्या करेगी, कानून बनाकर उसके राज्य के क्षेत्र और नाम में परिवर्तन कर सकती है। अब यहाँ पे प्रश्न एक और होता है मन में कि जब राज्य के विधानमंडल से यह बात पूछी जाए तो कितने समय अवधि यानी कितने समय के लिए यह अवधि निर्धारित है, तो यहाँ पर जो राष्ट्रपति है राज्य के विधानमंडल के पास बात रखेगी, कहेगी। अब यहाँ पर समय सीमा का निर्धारण नहीं है कि राज्य का विधानमंडल इतने समय में अपने जवाब हमें दे, ठीक है। यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई समय सीमा नहीं है। राष्ट्रपति राज्य के विधानमंडल के बातों को मानने के लिए बाध्य नहीं है, वो अब पूरी तरह से क्या है, स्वतंत्र है। जब भी चाहे किसी भी राज्य के क्षेत्र, नाम, सीमा में किसी भी प्रकार का परिवर्तन कर सकता है, ठीक है। तो आज की क्लास बस यहीं पर। हम कल चर्चा करने वाले हैं भाग दो नागरिकता। लेकिन नागरिकता से आप देखा जाए तो एग्जाम में जो प्रश्न बनते हैं बस हम उन्हीं की चर्चा करेंगे कि मतलब देश का नागरिक बनने के लिए क्या आपकी योग्यता होनी चाहिए। यदि भारत का नागरिक यानी उसकी अपनी नागरिकता समाप्त करना चाहे तो किस प्रकार नागरिकता को समाप्त कर लेगा, बस इसी की चर्चा करेंगे। हम अनुच्छेद पांच से ग्यारह सारे अनुच्छेदों की चर्चा नहीं करेंगे, जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है बस हम उन्हीं की चर्चा करेंगे। तो तब तक के लिए आप लोगों को धन्यवाद।